हेलो फ्रेंट्स वेलकम पैक वंस अगैन हमारे अपने चैनल में एक्सप्लोर विद बाबा फ्रेंट्स में आया हूँ आज एक्स्टेयर के लॉंच में जो की हुंडाई का नया माइक्रो एसवी है और मैं आया हूँ ओजा हुंडाई बेलतला चराली गोहाटी में आज इसका रिव्यू करेंगे इसको देखेंगे इसमें क्या क्या फैसिलिटीज है और क्या है वो शोट में हम आज जानेंगे तो फ्रेंट्स इसका जो इनिशेली जो प्लास्टिक है वो मै वायरलेस चार्जर मिल जाता है यह फ्रेंच बताना चाहोंगा यह जो मॉडल है यह टॉड मॉडल है सब्सटरी और इसका जो एक्जो रॉम प्राइस वह है नाइन लाक्स नाइटी नाइन थांच और इसका जो ऑन रोट है वह लगभग 11,001,001 अग है और जो इसका इंटेरियर में है कुछ चेंजेस आपको मिलेगा जैसे की संरूफ आपको मिल गया है 9,99,000 के 100 रूम प्राइस में आपको संरूफ मिल गया है और जो इसमें जो है और एक एक्स्ट्रा फीचर जो की एड ओन हुआ है जो कि मुझे काफी अच्छा लगा है गोप्रो की तरह इसमें आटोमेटिक वीडियो रिकोर्डिंग होगा जो कि हाफ एन आवर आपका जो गारी जो चल रहा है जब आप गारी को स्टॉप करेंगे उसका लास्ट हाफ एन आवर में जो भी एक्टिविटीज हुआ है गारी के अंदर और गारी के बहार वो रिकोर् और उंडाई का गारे में यह हमेशा से एक प्लस पॉइंट रहा है यह है जो वीडियो कैमरा जिसके बारे में बता रहा हूं गोप्रो की तरह है यह बहुत ही अच्छा फैसिलिटी से तो आपका जो इनकेस अगर आपको फ्यूचर में अगर कभी कुछ हो या कुछ ना हो तो यह सारा रिकोर्डिंग जो है गारी के अंदर वाला जो चीजे है वो रिकोर्डिंग करके आपको दे देगा 16GB मेमरी है इसको इसके पीछे देखे साथ फिन एंट्रिया भी मिल जाता है और लेकिन इसमें सबसे ज्यादा जो ड्रोबैक मुझे लगा है इसका बूट स्पेस बिल्कुल मारूती 800 की तरह है बहुत ही छोटा स्पेस है आपको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा मैं अभी आपको दिखाऊंगा खोल के भी तो सबसे पहले अभी देख लेजे देखे इसका जो वील है वो 15 इंच का आपको मिला है ग्राउंड क्लेरेंज जो है इसका है 185 एलोई विल आप देख सकते है जो की नया डिजाइन में दिया गया है ठीक थाक है मुझे अच्छा लगा आपको कैसा लगा आप कॉमेंट में मुझे बता सकते है बाकी ये ओलिव ग्रीन और इसके जो उपर में जो रूफ है वो ब्लैक करा गया है ये टॉप मोटेल है मै जो बूट स्पेस के बारे में बता रहा था वो देखे ये है मारूती 800 की तरह है आपको ज़्यादा इसमें समान नहीं जाएगा लगबा लगबा ये सायट 250 लिटर का बूट स्पेस है तो अभी आपको दिखाते हैं हम पीछे के सीट के बारे में पीछे के सीट में जो है फ बता नहीं यह किस तरह इंजिनेरिंग करके बनाया है पीछे देखे आपको पर्सल ट्रे मिल जाता है है एड्रेस दो मिल जाता है जी जो है वह रिकलाइन है कमफर्टेबल है लोंग जर्णी के लिए फैब्रिक सीट है आप इसमें चाहे तो लेदर बाद में लगा सकते हैं पीछे आपको रियर ऐसी वेंड भी मिल जाएगा और ग्रेब हैंडल और जो है रिडिंग लेंब भी आपको मिल जाएगा फॉर ओल फॉर पाउर विंडो है और इसमें छे एरबेक्स आपको मिल जाता है इस टॉप मोडल में और इसका जो की है वो जैसे नॉर्मल हुंडाई का जो टॉप मोडल में की आता है वही है इसका जो बेस मोडल है इसका एक्सोर रूम प्राइस है 5,99,000 और जो की ओन गौहाटी में वो आपको मिल जाएगा 6,70,000 में